संपूर्ण चंद्रपुर जिले में आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों में जल अमीर बनने के लिए अवैध शराब तस्करी का काम प्रचलित हो रहा है। कुछ पेशेवर शराब तस्कर रोल मॉडल बने हुए हैं। कानून का दुरुपयोग कर लंबे समय से करोड़ों कमा रहे हैं। पेशेवर शराब तस्कर युवाओं का रोल मॉडल बने हुए हैं। शराबबंदी का लक्ष्य होता है नशा मुक्त समाज बनाना, लेकिन एक तो बेरोजगारी और जल्द अमीर बनने की ख्वाहिश, और पकड़े भी गए तो कमजोर कानून के चलते कुछ युवा अवैध शराब बेचने में लगे हुए हैं। गुप्त सूचना के अनुसार पूरे चंद्रपुर जिले में अवैध शराब का कारोबार चरम पर है। ढाबे व होटलों में खुलेआम शराब बेची जा रही है। शराबियों के आतंक से क्षेत्र का शांत माहौल खराब हो रहा है। कुछ जगह पर तो अवैध शराब तस्करों के चलते आम लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो रहा है। चंद्रपुर क्षेत्र अपनी खूबसूरती के लिए विशेष पहचान रखता है, लेकिन पिछले कुछ सालों से अवैध शराब के कारोबारी इस स्वर्ग जैसे स्थल को नर्क बनाने में तुले हुए हैं। अवैध शराब के कारोबार से अधिक से अधिक धन कमा लेने की होड़ में पूरे चंद्रपुर जिले को अवैध शराब का अड्डा बना रहे हैं। युवा पीढ़ी शराब की गिरफ्त में फंस रही है। शराबियों ने पूरे क्षेत्र का माहौल आतंकित कर रखा है। जागरूक लोगों ने शराबियों के आतंक को सोशल मीडिया से भी सामने रखा। पुलिस भी अवैध शराब तस्करों पर कार्रवाई कर रही है। इन पाँच सालों के दौरान ऐसा कोई दिन न बीता हो जिस दिन चंद्रपुर के अखबार में शराबबंदी कानून तोड़ने की खबर ना छपी हो, लेकिन कमजोर कानून के चलते अपराधी जल्दी छूट जाते हैं। कमजोर कानून के चलते तस्करों के हौसले बुलंद हैं। क्या शराबबंदी चुनाव का मुद्दा था? क्या शराबबंदी का कानून थोपा गया है? ऐसा सवाल नागरिकों द्वारा उठाया जा रहा है। जाहिर है कि सब कुछ ठीक नहीं है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर चूक कहाँ हो रही है। शराबबंदी कानून की नाकामी को आर्थिक नजरिए से देखें तो इसमें पैसे का रोल सबसे अधिक है। शराबबंदी करके सरकार ने कुछ अवैध तस्वीरों को बहुत अमीर बना दिया है, लेकिन दिक्कत है कि वो पैसा कहीं कागज पर नहीं है। हालांकि बहुत से लोगों को शराबबंदी कानून के उल्लंघन में पकड़ा गया है, वो बहुत छोटे लोग हैं। असली पेशेवर शराब तस्कर ना तो पकड़े जा रहे हैं, ना ही उन पर बात की जा रही है। ये सच है कि कानून को गलत तरीके से इम्प्लीमेंट किया गया। जितनी भी गिरफ्तारियां हुई है उनमें से अधिकांश शराब के कुरियर बॉयज मतलब छोटे तस्कर गिरफ्तार हुए हैं। असली पेशेवर सप्लायर्स जैसे लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं हो रही है। इसको चूक कहिए या प्लानिंग, मगर इतने अधिक लोगों पर मुकदमे होना और गिरफ्तारी दर्शाता है कि शराबबंदी कानून फेल हो गया है।
शराबबंदी का फायदा उठाकर शराब माफियों ने काली कमाई का एक नया कारोबार खोल दिया है। यवतमाल व nagpur से लेकर चंद्रपुर तक फराटा भरती गाड़ियों से शराब पहुंच रहे हैं। एक अनुमान के मुताबिक महीने में करोड़ों की शराब चंद्रपुर जिले में पहुंचाई जा रही है। कुछ भ्रष्ट प्रशासन अधिकारी और माफियों की गठजोड़ से यवतमाल की शराब चंद्रपुर जिले में भेजी जा रही है। अगर कुछ शराब पकड़ी भी जाती है तो भी इसका असर माफियों को नहीं हो रहा है। पकड़े गए चालक और खालसी कुछ दिनों के लिए जेल जाने के बाद फिर बाहर आ जाते हैं। पेशेवर शराब माफिया तक पहुंचने का प्रशासन कभी प्रयास नहीं करती है। पुलिस तह तक जाने की जगह गिरफ्तारी और बरामदगी दिखाकर फाइल बंद कर देती है। कुछ नागरिक यहाँ तक अनुमान लगा रहे हैं कि असल में कार्रवाई के पीछे का बड़ा खेल बड़ी गाड़ियों को इलाके से पार करना हो सकता है। यवतमाल और nagpur से चलने वाली शराब लदी गाड़ियां चंद्रपुर जिले तक तो अलग-अलग रास्ते से आती है। यहाँ तक corona काल में तमाम बंदिशों के बावजूद अवैध शराब का कारोबार फूलता रहा है। वहीं अवैध शराब के कारोबारी अपना जाल फैलाकर मालामाल होते रहे हैं। इसलिए या तो शराबबंदी हटाओ या कानून को सख्त करने की मांग उठ रही है। पिछले कुछ दिनों में बल्लापुर, राजपुरा व चंद्रपुर में हुए हत्याकांड यह पुष्टि करता है कि जहां अवैध व्यापार होता है वह अपराध को जन्म देती है।